श्री शिवाय नमस्तभ्यम दोस्तों, अगर आप लोगों का भी कोई काम ऐसा है जो कि अटका हुआ है, कोर्ट कचहरी के आप लोगों को चक्कर लगाने पड़ रहे हैं, तो आज का यह उपाय आपके लिए है जो कि श्री पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने अपनी कथा में अभी वाली जो कल कथा हुई है देव उठनी ग्यारस के दिन, उस दिन यह उपाय बताया है। तो दोस्तों, आपका किसी भी तरीके का काम हो, अटका हुआ काम हो जो बहुत लंबे समय से नहीं हो पा रहा हो, आपने किसी को पैसे देकर रखे हों, वो पैसे नहीं लौटा रहा हो, स्पेशली यह उपाय उन लोगों के लिए, तो ये उपाय आप ज़रूर कीजिए, इससे आपकी मनोकामनाएं भी बिल्कुल पूरी तरीके से पूरी हो जाएंगी। दोस्तों, आपको करना क्या है कि एक बेलपत्र लेना है, बिल्कुल शुद्ध, खंडित नहीं होना चाहिए। एक बेलपत्र लेने लेने के बाद आप जानते हैं कि बेलपत्र में तीन पत्तियां होती हैं, तो जो बेलपत्र की जो दोनों की साइड की जो पत्तियां होती हैं, आपको उसमें लाल चंदन लगाना है और थोड़ा सा नहीं, पूरी पत्तियों पर लाल चंदन लगाना है। साइड की जो दो बेलपत्र की पत्तियां होंगी उनमें आपको पूरे में लाल चंदन लपेट देना है, ठीक है, मतलब वहाँ पर लगा देना है। उसके बाद जो बीच वाली जो बड़ी पत्ती होगी उसमें आपको घृत लगाना है। घृत का मतलब होता है कि गाय का देसी घी आपको उस पूरी बीच वाली जो बड़ी पत्ती होती है उस पर लगा देना है। अब यह जो पत्ती है यह लेकर जाना है आपको शिव जी के मंदिर में या शिव जी की शिवलिंग पर, ठीक है। अगर आपके आसपास कोई भी मंदिर हो वहाँ पर शिवलिंग हो, उस मंदिर में अगर शिवलिंग है तो आपको उस जगह पर चले जाना है इस बेलपत्र को लेकर, जिस बेलपत्र में आपने दोनों पत्तियों पर जो लाल चंदन लगाया है और जो बीच में जो घृत लगाया है, आपको इस बेलपत्र को लेकर उस शिव जी के मंदिर में शिवलिंग के सामने चले जाना है। शिव जी के सामने जाने के बाद आपको क्या करना है, जो आपने एक बेलपत्र लिया है जिसमें आपने दोनों पत्तियों में जो साइड की जो पत्ती होती है उनमें लाल चंदन लगाया और जो बीच वाली जो पत्ती है घृत लगाया, इस बेलपत्र को आपको शिवलिंग की उस जगह पर रखना है जहाँ पर जो अशोक सुंदरी रहती है उनकी जगह है। जिस शिवलिंग पर अशोक सुंदरी की जहाँ पर जगह होती है ना, आपको उस जगह पर उल्टा करते हुए इस बेलपत्र को रख देना है और अपनी मन की मनोकामना कर लेना है। उसके बाद दोस्तों, आप लोग यह बात जानते हैं या नहीं जानते हैं, मैं आपको बता देता हूँ कि जो शिवलिंग होती है उस शिवलिंग के ऊपर पूरा शिवजी का परिवार आसपास ही होता है। तो अशोक सुंदरी की जो जगह होती है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आप शिवलिंग पर जल चढ़ाते हैं तो जल चढ़ाते हुए जो जल नीचे की ओर आता है, साइड साइड से वैसे वो जल आता है, पर जो बीच की जो जगह होती है, जल आता है जिस जगह से, जो शिवलिंग की जो बीच की जगह होती है पूरी, वो होती है अशोक सुंदरी की, जो कि शिव जी की सबसे छोटी बेटी हैं। तो उस अशोक सुंदरी की जगह पर आपको इस बेल पत्र को उल्टा करते हुए रखना है। जैसे कि जो जो चंदन है, जो दोनों पत्तियां जा रही हैं, वो चंदन जो है वो शिवलिंग के ऊपर लगना चाहिए, ठीक है। और जो घृत है, जो आपने बीच वाली पत्ती पर जो घृत लगाया वो अशोक सुंदरी के ऊपर लगना चाहिए। जो दो चंदन, लाल चंदन वाली जो पत्तियां हैं वो एक गणेश जी के लिए होगी और एक कार्तिकेय के लिए होगी, ठीक है। तो आप यह जो बेलपत्र है ये अर्पित कर रहे हैं, ठीक है। और अर्पित करने के बाद वहाँ पर अपने मन की मनोकामना कर दीजिए, जो भी आपका पैसा नहीं दे रहा है उसके बारे में बता दीजिए और अपने मन की मनोकामना बोलते हुए वहाँ पर पैर पड़ के अपने घर वापस आ जाइए। बस एक बार आपको यह उपाय कब करना है, दो प्रदोष करना है, ठीक है। दो प्रदोष या दो सोमवार आपको यह उपाय करना है, ठीक है। सुबह समय।
ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।